मदिहा तारीक के चेहरे पर खिर्खिलाता ये मुस्कान भारत और पाकिस्तान के बीच इंसाने रिष्टे की एक और कहानी है। 16 साल के मदिहा जब लाहर से चली थी तो उसे अंदाजा भी नहीं था कि किस्से और कहानीों का उसका ये पुड़ोसी मुल्क उसकी पीड़ा को मुस्कान में बदल नई जिन्दगी की सौगात दे जाएगा। दरसल हेपेटाइटिक के कारण मदिहा का लीवर पूरी तरह से खराब हो गया था। मदिहा को दो फर्वरी को दिलने इस्थित अपोलो अस्पताल में ताखिल कराया गया और अगले ही दिन उसके लीवर का प्रत्तरोपन किया गया। अब मदिहा पूरी तरह से ठीक है। डॉक्टरों के लिए मदिहा का लीवर ट्रांस्प्रांट करना काफी चुनोती भरा था। क्योंकि मदिहा का ना केवल दिवर पूरी तरह से खराब हो गया था बलकि उसकी हालत काफी गंभीर हो गई थी और वो कोमा में चली गई थी। क्योंकि मदिहा कोमा में थी और लांड ट्रांस्फर जो था वो संभब नहीं था इसलिए हमें एयर एम्बूलेंस भेजनी पड़ी यहां से एरक्राफ्ट गया लहौर और वेंटिलेटर पे मदिहा को लाया गया और इस सब को करने में काफी कॉर्डिनेशन की जरूरत थी ब मैं रेडी था कि जरूरत होगी तो डेफिनेटली और वही हुआ हम पहुंचे हैं तो प्रॉबबली एठारा घंटों के अंदर ही सारा प्रॉसेस हुआ है वहां से तो आते हुआ में कुछ मालूम नहीं था कि वहां क्या होगा सबाए हम डाक्टर का नाम जानते थे या फिर लिवर पूरी तरह से खराब होने पर ट्रांस्प्रांट के लावा कोई विकल्प नहीं होता लेकिन इसके लिए जरूरत होती है एक डोनर की और मदिहा इस मामले में खुशकिस्मत रहे कि उसे डोनर मिला और मिला अपने वतन सरीखा एक वतन इलाज के बाद स्वस्थ होकर मदिहा अपने वतन पाकिस्तान वापस जा रही है वो शुक्र गुजार है यहां के डॉक्टरों और सरकार की जिनके वज़े से उसकी जान बची वो भी ऐसे वक्त में जब लाहोर के डॉक्टरों ने उमीद छोड़ दी थी कैमरामेन परमोद नेगी के साथ नितंदर सिंग डिटी निव्स दिल्ली